बनिये शोशल मीडिया मिलेनियर बाई दिपक बजाज अपना ब्रांड बनाने और ओनलाइन डारेक्ट सेलिंग बिजनस बढ़ाने के सुझाओ और तकनिके आपको यह पुस्तक क्यों पढ़नी चाहिए? हमारे पास यह विकल्प नहीं है कि क्या हम शोशल मीडिया पर काम करें? प्रशन तो यह है कि हम इसे कितनी अच्छी तरह करते हैं? यह शब्द एरिक कौाल मैं द्वारा कहे गए हैं हम इंसान समाजिक पराणी हैं जो आपसी संपर्ग तथा जुडाओ की वज़े से जीवित रहते हैं तथा फलते भूलते हैं हम दूसरों के साथ जुडने के इस सहज बोद के साथ पैदा होते हैं दूसरों के साथ यह जुडाओ हमें खुश और सुरक्षित महसूस कराता है शोशल नेटवर्किंग प्लैटफोर्म्स ने संसार को शोशल मीडिया पर एक साथ लाने के लिए इसी बुनियादी सहज बोद का इस्तिमाल किया है जो एक छोटी पहल के रूप में शुरू हुआ था अब उसने संसार की लगबग आदी जन संख्या को आपस में जोड दिया है 29 जून 2021 को स्टेटिस्टा रिसर्च डिपार्टमेंट द्वारा परकाशित एक लेक के अनुसार 2021 तक सोशल मीडिया पर संसार की 8 अरब लोगों में से 3.78 अरब लोग आपस में जुर जाएंगे आगे दिया गया चार्ट दिखाता है कि केवल फेस्बुक के 2.7 अरब सकिरिय उप्योग करता है जिसके बाद यूट्यूब आता है जिसके 2.29 अरब सकिरिय उप्योग करता है 28 जून 2021 को स्टेटिस्टा रिसर्च डिपार्टमेंट द्वारा परकाशित एक अन्य लेक के अनुसार भारत में फेस्बुक के 33 करोड सकिरियोग उप्योग करता है जिसके बाद अमेरिका, इंडोनेशिया और ब्राजिल आते हैं जिनके करमश 19, 14 और 13 करोड सकिरियोग करता है यदि फेस्बुक इंडिया एक देश होता तो यह संसार में सरवच जनसंख्या के संदर्ब में तीसरे स्थान पर होता केवल टीनेजर्स ही शोषल मीडिया का इस्तमाल नहीं कर रहे जहां अमेरिका में 18-29 वरष की उमर के 90% लोग सकिरियता से शोषल मेडिया का इस्तमाल कर रहे वही 65 की उमर से जादा के 40 परतिशत लोग भी शोशल मीडिया का इस्तमाल कर रहे हैं और ये संख्याएं हर पल बढ़ रही है इसी परवर्ति की अपेक्षा अन्य सभी देशों में भी की जा सकती है स्मार्टफोन बजार की भारी लोग प्रेता की वज़े से शोशल मीडिया की विकास की और बल मिला है Statista.com पर 31 मार्च 2021 को परकाशित S ODIA के लेक के अनुसार 2020 में दुनिया के 3.6 अरब लोग स्मार्टफोन का इस्तमाल कर रहे हैं और अनुमान है कि यह संख्या 2023 तक बढ़ कर 4.3 अरब हो जाएगी स्मार्टफोन के उप्योग करताओं की संख्या के संदर्म में चीन अवल है जिसके बाद भारत फिर अमेरिका इंडोनेशिया और ब्राजिल आते हैं हाला कि स्मार्टफोन का उप्योग करने वालों में भारत संसार में दूसरे स्थान पर है लेकिन यह गोर करना दिल्चस्प है कि स्मार्टफोन की पैट के संदर्म में भारत का स्थान 19वा है भारत की सिर्फ 31.8% जन सेंख्या ही स्मार्टफोन का इस्तिमाल करती है जबकि अमेरिका में 81.6%, चीन में 63% और इंडोनेशिया में 88.6% लोग इसका इस्तिमाल करते हैं इसी रिपोर्ड में भारत का स्थान 2018 में 40-वा था, 2017 में 45-वा था और 2013 में 47-वा था इस परवर्ति को देखते हुई है, बहुत सपश्ट हो जाता है कि आने वाले कुछ वर्षों में भारत में स्मार्टफोन का उप्योग करने वालों की संख्या में भारी वरिद्धी हो सकती है और इस वरिद्धी की वज़े से शोशल मीडिया का अब्योग करने वालों की संख्या भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी पूरा संसार अब ओनलाइन हो गया है और कहा जाता है कि जो व्यवसाय ओनलाइन नहीं है वे जल्द ही ठप हो जाएंगे अन्य वेवसाय की तरह ही यह डारेक्ट सेलिंग के बारे में भी सच है सोशल मीडिया यहां रहेगा यह जाने वाला नहीं है यह कोई अल्पकालिन फैशन नहीं है वही जाएं जहां आपके ग्रहक पहुच जाएं शोशल मीडिया पर आपका सोशल मीडिया अकाउंट अब आपका नया पता है लोग आपके साथ बिजनेस शुरू करने का नेडने लेने से पहले आपका सोशल मीडिया अकाउंट देखते हैं आपके सोशल मीडिया अकाउंट आपकी पहली छाप छोड़ते हैं और लोग आपके शोशल मीडिया अकाउंट देखकर ये आपके बारे में बहुत सी बातों का मल्यांकन कर लेते हैं लेकिन यह देखना रोचक है कि शोशल मीडिया वह सबसे एविश्यस निया चीज है जो डारेक्ट सेलिंग के साथ हुई है दुरभागय से यह डारेक्ट सेलिंग के साथ होने वाली सबसे विश्यस कारी चीज भी है शोशल मीडिया ने समार्ट डारेक्ट सेलर्स के स्तर को उपर उठाया क्योंकि इसने उन्हें पूरे संसार के एहसिमित अच्छे प्रोस्पेक्ट के साथ जुडने तथा प्रोस्पेक्टिंग करने में सक्षम बनाया जबकि ज़्यादातर नो सिखियों को इसने जन्ता को स्पैम करने के स्तर तक गिरा दिया और इस तरह उद्योग की छवी खराब कर दी दरसल लोगों को शोशल मीडिया के रूप में एक नया खिलोना मिल गया है और वे सबी तरह के पागलपन भरे परियोग करके इसके साथ खेलने लगे हैं सरल भाषा में कहें तो इस पुस्तक में मेरा लक्षे इस तरीकों को बदलना है मैं चाहताओं कि डारेक्ट सेली में मिले हुए लोग उसका सही इस्तिमाल करें जो संसार के इतिहास में मिलने वाला सबसे शक्ति शाली रिक्रूटिंग ब्रांड बनाने वाला और बिजनेस कई गुना करने वाला टूल है इस पुस्तक का लक्षे आपको सोशल मीडिया की शमता का दोहन करने में निपून बनाना है इसका उदेश्य एक बड़ा डारेक्ट सेलिंग बिजनेस ओनलाइन बनाने के लिए आवश्यक योगिताएं और टूल्स परदान करके सशक्त बनाना है यह पुस्तक आपको नहीं सिर्फ सोशल मीडिया का परबंदन सिखाएगी बलकि आपको सोशल मीडिया सबंदी ऐसा परशिक्षन भी देगी जिससे आपकी सफलता कई गुना बढ़ जाएगी और साथ ही डारेक्ट सेलिंग का पेशा भी उपर उठेगा मुझे डारेक्ट सेलिंग उद्योक से प्रेम है मैं इसका सम्मान करता हूँ और मेरे जीवन के दो मिशन है डारेक्ट सेलिंग के पेशे के गर्व और रहिमा को बहाल करना दूसरा ज्यादा बड़ी और तीवर सफलता पाने के लिए डारेक्ट सेलिंग को प्रेरित तथा परशिक्षित करना मुझे विश्वास है कि यह पुस्तक उपर बताए गए इन दोनों लक्षों को पूरा करेंगी इस पुस्तक का लक्षे आपको ज़्यादा तेजी से सफल बनाना और डारेक्ट सेलिंग के पेशे को उपर उठाना है दुखत बात यह है कि ज़्यादा तर डारेक्ट सेलिंग को इस तरह देखते हैं मानो यह डार्ट बोर्ड हो आप इस उमीद में इस पर डार्ट फेकते चले जाते हैं कि कोई ने कोई तो निशाने पर लग ही जाएगा और आपको सफलता मिल ही जाएगी लोगों ने वर्षो का समय सोशल मीडिया पर इस उमीद में बरबाद किया है कि कोई प्रतिकिरिया करेगा या उनके प्रोड़क्ट्स खरीद लेगा ज्यादातर डार्ट कभी निशाने पर नहीं लगते हैं और लोग कुंठित होकर यह काम छोड़ देते हैं किरिपया यह याद रखें कि उमीद कोई रणीती नहीं है आपको आशा नहीं बलकि लक्षो के साथ काम करने की जरूरत है कुछ लोग महसूस करते हैं कि वे प्रगर्ति कर रहे हैं अपना ब्रांड बना रहे हैं लिकिन यह उनका मुगालता या भरम होता है 99% डारेक्ट सेलर्स को तो यह भी नहीं मालूम कि क्या पोस्ट करना है और कैसे करना है वास्तों में ज्याद तर पोस्ट करने वाले लोग अपनी और डारेक्ट सेलिंग उद्योग दोनों की परतिष्ठा या छवी खराब कर देते हैं बाकि दूसरे लोग लाइक्स व्यूज और फॉलोवर्स की संख्या देख देख कर खुश होते रहते हैं लेकिन अच्छी कबर यह है कि सोशल मीडिया पर आपका ब्रांट बनाने की आजमाई हुई रहन नीतियां और मैं इस पुस्तक में आपको वही सिखाने जा रहा हूँ याद रखें सोशल मीडिया पर काम करने के उतने ही तरीके हैं जितने वहाँ लोग हैं कई सोशल मीडिया इंफिलेंसर और डिजिटल मार्केटर सोशल मीडिया अकाउंट को बढ़ाने के लिए विग्यापनों और दूसरी जटिल रणनेतियां इस्तमाल कर रहे हैं सिखा रहे हैं हो सकते हैं कि यह रणननितियां अच्छी हो लेकिन उनका अनुकरन नहीं किया जा सकता मेरे पास भी इसे जटिल बनाने का यह विकल्प था लेकिन मैंने आपको वही अवधाननाएं सिखाने का निर्ने लिया जिने करना आसान है और साथ ही जिनका आसानी से अनुकरन किया जा सकता है क्योंकि मैं जानता हूं कि जिस भी चीज को डूपलिकेट नहीं किया जा सकता वह चाहिए जितनी अच्छी हो डारेक्ट सेलिंग में कारगर नहीं होती यह फैंसी चीज़ों के बारे में बात कर सकता हूं जैसे फणिल बनाना फेसबुक विग्या पनादी लेकिन सच कहूं तो गती स्थाइतो और बुनियात के साथ हमेशा बढ़ने वाला डारेक्ट सेलिंग विजनस बनाने के लिए इन चीजों की कोई जरूरत ही नहीं इस पुस्तक में मैंने जो सरल विचार दिये हैं उन पर अमल करके आप हर महीने लाखो रुपे की पैसिव इनकम कमा सकते हैं इस पुस्तक में आप जो विचार सीखेंगे उन पर अमल करने के लिए आपको श्टाफ या एजेंसी निक्त करने या लाखो रुपे का परचार करने की जरूरत नहीं है 99 परतिशत डारेक्ट सेलर्स जिस नंबर वन समस्या की शिकायत करते हैं वह यह है कि उनकी प्रोस्पेक्ट लिष्ट खतम हो चुकी है किरपिया याद रखें 2021 में भारत में फेस्बुक के 33 करोड उप्योग करता है समस्या यह नहीं है कि आपकी सुची खतम हो गई है असल समस्या तो यह है कि आप अब तक इस विशाल अदोहित बाजार का दोहन करने का सिश्टम नहीं खोज पाए हैं चाहे यह लिश्ट का विस्तार हो, प्रोस्पेक्टिंग हो, सेल्स कलोज करना हो, अपनी टीम को कायम रखना हो, अपनी लीडर्शिप को स्थापित करना हो या अपने ब्राइंड को बनाना हो सही ढंग से इस्तमाल किये जाने पर सोशल मीडिया इन सबी को नहीं, तो जादतर समस्याओं को सुलजा सकता है अगर अप सोशल मीडिया का इस्तमाल करने के सही सिधान्तों और तकनिकों में माहिर हो जाएं, तो आप विवसाय में अजे बन सकते हैं इस पुस्तक का लक्षे आपको यही सिखाना है आप अपने हातों में जो पुस्तक थामे हैं वह विचारों और रणनीतियों से भरी हुई है जिन पर मैं खुद अमल कर चुका हूँ तथा मुझे उनसे एविश्वसनी परेणाम मिल चुके है पूरे संसार के हमारे हजारों कोर्स परती भागियों ने इन रणनीतियों का इस्तमाल किया है और उन्हें अद्भूत परेणाम मिले हैं यहां कोई जटिल सिधान्ति या शब्दावली नहीं है सिर्फ समाधान है जिने समझना और उन पर अमल करना आसान है पिछले 14 वर्षों में 11 लाग से जादा लोगों के साथ मेरे परक्रिशन प्राहमर्श अनुभव के दौरान मैंने सफलता के मनोवे घ्यानिक और व्यक्तिगत काया कलब की परकरिया में महारत हासिल कर ली है जो तवरित परेणाम देती है वैस्थाई काया कलब करती है इस पुस्तक में आपको मेरे समुच्य अनुभव और ज्यान का सार मिलेगा जिससे आपको एविश्वस्निय प्रेणाम मिलेंगे इसे पुस्तक नहीं समझे यह है तो आपकी जवर्दस सफलता का मैनुवल है सोचल मीड़ और ओनलाइन मार्केटिंग को नजर अंदाज करना वैसा ही है जैसे कोई वैवसाई शुरू करना लेकिन इसके बारे में किसी को भी नए बताना ये शब्द किसी अग्याद द्वारा कहे गए हैं पिछले कुछ वर्षों में खेल के नियम बदल गए हैं COVID-19 ने परिवर्दन की इस परिकरिया की गती को और तेज किया है अब आपके पास दो ही विकल्प बचे हैं या तो बदले या फिर नश्ट हो जाएं आप इन परिवर्दनों को रोक नहीं सकते लेकिन आप यह सीख सकते हैं कि इन नए नियमों के साथ काम कैसे करें और वह सफलता कैसे पाएं जो आपको अब तक कभी नहीं मिली है डारेक्ट सेलिंग बिजनेस बनाने के लिए संसार के इतिहास में सरस्रिष्ट समय है मैं नहीं जानता कि आप किस अवस्था में है आपका सोशल मीडिया अकाउंट है या नहीं आपको कितने व्यूस या लाइक्स मिलते हैं आपके कितने फॉल्वर्स हैं आपको सोशल मीडिया से कितना बिजनेस मिल रहा है आपके व्यवसाईगी वर्तमान स्थिती क्या है या आपके लक्षे क्या है लेकिन मैं एक चीज पक्के दोर पर जानता हूँ आप अपने हाथों में जो थामे हैं वह शोशल मीडिया में माहिर बनने का संपूर्ण मैनूल है अगर आप इस पुस्तक में सीखी चीजों पर अमल करते हैं तो आपको इतना कुछ हासिल होगा जितने की आप कलपना भी नहीं कर सकते जूडे रहें और अपनी सफलता की कहानिया तथा अनुभव बताते रहें मेरे सारे प्रेम शक्ती और शुब कामनाओं के साथ दीपक बचाच हत्याए एक शोशल मीडिया आपके व्यवसाय के नो छेत्रों में आपकी मदद कर सकता है पर द्योगिकी और शोशल मीडिया की बदोलत शक्ती दोवारा लोगों के पास आ गई है ये शब्द मार्क मैकिनोन दोवारा कहे गए है 1940 के दर्शक में डारेक्ट सेलिंग व्यवसाय की शुरुवात हुई थी और तभी से डारेक्ट सेलर्स चार मुख्य चुनोतियों से चूज रहे हैं ज्यादतर लोग इस व्यवसाय को इसलिए छोड़ कर चले जाते हैं क्योंकि वे इन में से एक या अधिक चुनोतियों को नहीं सुलजा पाते हैं ये चार मुख्य चुनोतियां ये हैं पहली आपकी प्रस्पेक्ट लिष्ट खतम हो जाती है दूसरा लोग आपका प्रेजेंटेशन देखने के बाद आपके साथ व्यवसाय करने के लिए आपकी टीम में शामिल नहीं होते हैं तीसरा जो लोग आपकी टीम में शामिल हो जाते हैं वे सक्रियता से काम नहीं करते नमबर चार आपकी टीम के साथ ही वेवसाय को जरूरत से जल्दी ही छोड़ कर चले जाते हैं जो लोग इन चुनोतियों का समाधान खोजने में सफल हुए वे इस वेवसाय में बचने और फलने फूलने में काम्याब हुए लेकिन बहु संख्यक लोग अब भी इन चुनोतियों को पार नहीं कर पा रहे हैं और जूज रहे हैं 2018 में मैंने अपनी पहली पुस्तक लिखी जिसका शिर्शक था B.A. Network Marketing Millionaire इस पुस्तक को हर डारेक्ट सेलर के लिए अनिवारे मार्क दर्शिका माना जाता है चाहे वै किसी भी कंपनी, प्रोडक्ट या इनकम प्लान के साथ काम करता हो इस पुस्तक का अनुवाद कई भाशाओं में हो चुका है और यह आज भी डारेक्ट सेलिंग उद्द्यों की सबसे लोग प्रिय और अनुशासित पुस्तक है इस पुस्तक से मैंने सोशल मीडिया के बारे में कई पन्ने लिखे थे लेकिन मुझे पता नहीं था कि तीन साल के भीतरी मैं डारेक्ट सेलिंग वैवसाय बनाने के लिए सोशल मीडिया के इस्तमाल पर एक पूरी पुस्तक लिखूँगा मैंने यह पुस्तक लिखने का नेड़ने लिया इसका मुख्य कारण यह है कि समय के साथ शोशल मीडिया ने दिखा दिया कि यह डारेक्ट सेलर्स की इन सबसे बड़ी चुनोतियों को सुलजा सकता है शोशल मीडिया में इतनी अद्बुत वीशेशताएं हैं कि इसके इस्तिमाव से हर व्यक्ति को बड़ा डारेक्ट सेलिंग व्यवसाय बनाने में मदद मिल सकती है मैं एक और तथ्थे से बहुत रोमान्चित हूँ और वह यह है कि मैं सोशल मीडिया का जितना जादा इस्तमाल करता जाता हूँ मुझे और जादा तरिके मिलते जाते हैं जिन से यह लक्षे हासिल करने और हमारे परभाव को कई गुना बढ़ाने में हमारी मदद कर सकता है सोशल मीडिया ने मुझे व्यक्तिकत रूप से यह शक्ति दी है कि मैं पूरे संसार के लाखों करोडों लोगों को पर भावित कर सकूँ और अपनी पुस्तकों, वीडियो, इबुक्स, ओनलाइन कोर्से, हाई परफॉर्मेंस, कोचिंग तथा लाइव ट्रेनिंग इवेंट से ऐसंख्य लोगों के जीवन का काया कल्प कर सकूँ यह पुस्तक लिखे जाने तक मेरे ओनलाइन कोर्सेस में पचास से अधिक देशों के परती भागी शामिल होते हैं और मेरी शोशल मीडिया समगरी सो से ज्यादा देशों में देखी जाती है शोशल मीडिया के बिना मुझे यह सब कैसे हासिल हो सकता था दरसल पिछले कुछ वर्षों में हमारे आसपास का संसार पूरी तरह बदल गया है लोगों की आतों और जियों शेली में आमूल चूल परिवर्तन हुआ है पहले लोग कलास रूम में सीखते थे अब ओनलाइन सीखते हैं मनोरंजन पहले टीवी के माद्यम से होता था अब नेटफलिक्स और यूट्यूब के माद्यम से होता है न्यू चैनल की जगए गूगल और ट्विटर ने ले ली है खेल भी मैदान से मुबाइल फोन पर आ गए है वास्त में मुबाइल गेमिंग संसार के सबसे तेज विकास करने वाले और सबसे बड़े उद्योग में से एक बन चुका है इस परिद्रश्य में जो डारेक्ट सेलर्स बदलती परतिक्रियाओं के हिसाब से खुद को और अपने काम करने की शैली को नहीं बदलते हैं उनका बचना मुश्किल होगा डारेक्ट सेलिंग बिजनेस लोगों के साथ किया जाता है पहले डारेक्ट सेलर्स अपने प्रोस्पेक्ट से रेलियो स्टेशनों विवहा समाहरों, समाजी कारेकरमों, हवाई अड़ों आधी जगवों पर संपर्क करते थे लेकिन अब आप जहां भी देखें लोग अपने मवाईल फोन से चिप के नजर आते हैं और वे अपने मवाईल फोन में क्या देख रहे हैं सोशल मीडिया इसलिए मुखे से डारेक्ट सेलर्स को वहाँ जाना चाहिए जहां लोग रहते हैं और अगर लोग सोशल मीडिया में चले गए हैं तो यह डारेक्ट सेलर्स के लिए अनिवारे हैं कि वे भी अपने बिजनेस को सोशल मीडिया पर ले जाएं टेम के परबंदन परक्षिक्षन आदी की नई रणनेतियों तथा साधनों बरकाम करना चाहिए सफलता की कुझी है कि आप तयार होने से पहले ही शुरू कर दें ये शब्द मैरी फॉरलियो द्वारग कहे गए है संसार की आदी चंसंक्या पहले से ही शोशल मीडिया पर जुड़ी हुई है क्योंकि सोशल मीडिया ने तमाम सीमाई हटा दी है और पूरे संसार को लगबग मुफ्त में हर किसी की मुठ़्ी में ला दिया है यह नया संसार हमेशा बदलता रहता है और यह पुस्तग इसी नए संसार में आपको जीतने के लिए तयार करेगी, आप इस बुस्तग में जो भी सीखेंगे वे हर चीज आपको सोशल मीडिया के इस्तिमाल में माहिर बना देगी, जिससे आप अपने सपनों को ज़्यादा जल्दी साकार कर सकेंगे, सोशल मीडिया आपको जो लाब द चुड़ेंगे और आपकी प्रोस्पेक्ट लिष्ट बढ़ती रहेगी, ने सिर्फ आपको ऐसंख्य प्रोस्पेक्ट मिलेंगे, बलकि आप सर्फ तरिष्ट प्रोस्पेक्ट भी चुन सकेंगे, किसके साथ व्यवसाय करना आपको सफसे ज़्यादा सही लगेगा, फिर आप श्रिष्ट प्रोस्पेक्ट की अंतहिन पाइपलाइन बनाने में सक्षम होंगे, नमबर दो, आपकी बिकरी का अनुपात कई गुना बढ़ जाएगा, ज्यादा सरो लोग आप से जुड़ने का निर्णा लेने से पहले आपके सोशल मीडिया अकाउंट को देखते हैं अच्छे सोशल मीडिया अकाउंट की वजए से आपके प्रोस्पेक्ट आप पर ज्यादा आसानी से विश्वास कर लेंगे और इस तरह आपका बिकरी अनुपात यानि सेल्स कनवरजन रेशो बढ़ जाएगा है, बिकरी अनुपात बढ़ने का मतलब यह है कि आपको उतने प्रियास से ज़्यादा प्रेणा मिलेंगे, लोग आपकी टीम में रुके रहेंगे, हर वेक्ति विकास शील लीडर के साथ रहना चाहता है, आपका सोशल मीडिया अकाउंट आपकी उपलबदियों तथा नेतरतव को उस परदर्शित करने का उतकरिष्ट मंच है, जब प्रेशा अच्छे लीडर के आसपा सुरक्षा का एहसास करते हैं, जब आपकी टीम के साथियों को यह विश्वास होगा कि एक अच्छा लीडर उनका नितरतव कर रहा है तो वे बहतर परदर्शन करेंगे, आपके सोशल मीडिया अकाउंट की हर पोश्ट आपकी टीम को आ आसान हो जाती है, व्यक्तिकत स्पॉंसरिंग दर असल डारेक्ट सेलिंग व्यवसाय की बुनियाद है, मेरी पुस्तक भी एन अटम मार्क्टिंग मिलेनियर का यह उठारन व्यक्तिकत स्पॉंसरिंग की शक्ती को साराश में बताता है, हर व्यक्ति अपना डारेक्ट सेलिं को इस तरह से बनाता है कि आप सरस्रेश्ट गुनवत्ता के प्रस्पेक्ट को आकरशित करते हैं आपकी सेल्स क्लोजिंग बहतर होती है और आपकी उपलब्दियां लगातार अंजान लोगों के समूह तक पहुशती है इन सबसे आपको निरंतर व्यक्तिकत स्पॉंसरिंग की शक्ति मिल जाती है आप जिस भी नए व्यक्ति को स्पॉंसर करते हैं हर उस व्यक्ति के साथ आप अपनी चोड़ाई तता गहराई को बढ़ाते हैं और इस तरह अपनी आमदनी भी कई गुना बढ़ा लेते हैं शोशल मीडिया पूरे संसार को आपकी चोखट तक ले आया है लोग अब आप से सिर्फ एक पोस्ट या एक वीडियो दूर है आप कभी नहीं जानते कि आपकी पोस्ट या वीडियो कहां पहुंचेंगे मित्रो के मित्र, अनुशंसित, पोस्ट, सुझाओ, शेर और प्लैटफॉर्म, अलगोरिथम आपकी पोस्ट को सिर्फ कुछ सेकंडों में ही एसंखें अनजान लोगों तक पहुचा सकते हैं जब शोशल मीडिया पर आपके प्रभाव का वरित कई गुना बढ़ता है तो आपकी सूची भी कई गुना बढ़ जाएगी मेरी पहली पुस्टक भी ये नेटों मार्क्टी मिले ने दोजार अठारा में परकाशित हुई और तब से आज तक बहुत लोग प्रिया है यह संसार में अपनी तरह की पहली पुस्टक है जिसमें वहपूरी जानगारी साधन ग्यान तता रणन नीतियां दी गई हैं जिनसे लोग एक बड़ा डारेक्ट सेलिंग वेवसाई बना सकते हैं इस पुस्टक ने लोगों के जीवों ने बहुत आश्चरह जनक योगदान दिया और पाठको को बहुत शांदार प्रणाम मिलें लेकिन इसके बावजूद शुरूआत में मेरे पुस्टक के पाठको की संक्या सिमित थी और इसे केवल मेरे परिचीतों तता उनके मित्रों फिर मैंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया और अपने कुछ यूट्यूब वीडियो में इस पुस्टक के बारे में बताया है जब लोगों ने मेरे वीडियो शेर किये तो इस पुस्टक के पाठको की संक्या आस्मान चुने लगी इसलिए बात ध्यान रखें कि आ आप सबसे अच्छी तरह जानते हैं वह सरस्रिष्ट को बाहर कर देगा आपके मित्रों अनियाईों से सतत समवाद आपकी हर पोश्ट लोगों को आपकी और आपके काम की याद दिलाएंगी आप ऐसंक्या नए मित्र बना सकते हैं बच्पन से अब तक आप जिसे भी जानत है और सोचल मीडिया एक साथ ऐसी मित लोगों के संपर्क में रहने का बहतरीन तरीका है एक तरह से यह माने कि हर पोश्ट आपकी तरफ से प्रोस्पेक्टिंग कर रही है नमबर आठ शोहरत शोचल मीडिया ने कई यूट्यूबर्स और इस्टाग्राम इंश्टाग्राम बोलिवुड तता होलिवुड की हस्तियों की बराबरी में खड़ा कर दिया है जिन लोगों को कुछ साल पहले तक संसार जानता भी नहीं था आज उनके करोडों फोलोर हैं और यह सिर्फ उनके सोचल मीडिया अकाउंट के कारण संबव हुआ है वे ब्रांट्स के विग्या बढ़ जाएगी फिर बहुत से लोग आपके फोलोर बनना चाहेंगे जब आप वेवसाइक सम्मेलनों में जाते हैं तो शोचल मीडिया पर आपको फोलो करने वाले लोग आपको खोशत हुए वहां आएंगे और आपके साथ सेल्फी लेंगे तथा आटोगराफ भी लेंग बढ़ता है शोचल मीडिया आपके नित्रतव और परवाव को कई गुना बढ़ता है अगर तरीका सही हो तो हर पोश्ट और वीडियो से आपकी छवी तदा पत्तिष्ठा बढ़ती है इससे आपकी विश्वसनियता बढ़ती है और आपके शब्दों में ज्यादा वजन आ करेंगे और एक बड़ा वेवसाइब बनाने के लिए हर संभव प्रयातन करेंगे लेकिन मैंने देखा है कि कई बार अच्छे काम का भी कोई फाइदा इसलिए नहीं होता क्योंकि यह सही लोगों तक नहीं पोश्टा सोचल मीडिया आपकी उपलपतियां आपकी टीम तक प मीडिया से जूड़ रहे हैं समाने सदस्य हर महिने छे या अधिक अलग अलग शोचल मीडिया प्लैटफॉर्म पर जाता है हर दिन इन पर लगबग धाई घंटे खर्च करता है लोग हर दिन साफ से आठ घंटे सोते हैं यह मानते हुए अगर हम इन आकडों का विशिलेशन करें तो हमें पता चलता है कि लोग अपना ओस्तर 15 परतिशत समय शोचल मीडिया पर बिता रहे हैं शोचल मीडिया धीरी धीरी हमारी संसकर्थी का हिस्सा बन चुका है यह इसका अभिन और स्थाई हिस्सा है जिसकी पैठ समय के साथ ज्यादा गहरी होती जा रही है यह ज् के शेत्र में भी दिन दुनी रात चोगनी प्रगति करेगा इसकी मदद से लोग कारे खुशल समवाद करने और बिक्री परिणाम पाने के ज्यादा सरिजनात्मक तरीके खोजेंगे यह निश्चित रूप से बविश्य में सवलता दिलाने वाला एक मुख्य घटक होगा मै यह पूरी तरह से आपकी सरिजनात्मक ता पर निर्भर करता है कि आप इसका कहां इस्तमाल करेंगे और कितना लाब लेंगे शोचल मीडिया के बारे में सबसे बहतरी बात यह है कि इसने बे आवाज लोगों को आवाज दी है याद रखें और बताएं शोचल मीडिया आप आपके लिए इतना कुछ कर सकता है कि उसका कोई और छोर नहीं है एक मातर सीमा आपकी कल्पना है डारेक्ट सेलिंग का समंद लोगों से है इसलिए डारेक्ट सेलर्स को वहाँ जाना चाहिए जहां लोग जा रहे हो लोग अब सोचल मीडिया पर पहुश चूके हैं बनाया विजेता फोर्मूला नेटव मार्केटिंग लाब और सिधान प्लस सोचल मीडिया प्लस ओनलाइन टूल्स यदि आपको प्रोस्पेक्ट की अंतहीन पाइपलाइन चाहिए तो आपको एक ऐसा सिस्टम बनाने पर काम करना होगा जो आपके सोते वक्त भी आपकी सूच करती भी आपको छोड़कर नहीं जाएंगे आपके करने के लिए जरूरी काम इस अध्याय के तीन सरफ्रेश्ट सबक अपने शोचल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट करें अपने काम के उन शेत्रों की शूत्ची बनाएं जहां शोचल मीडिया आपकी मदद कर सकता है